हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में 38 कमर की fitting pant की cutting किस तरह से की जाती है देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, पैंट का नाप देख लेते हैं। लंबाई है 35.5, हिप है 40 इंच, कमर 38 इंच, बॉटम है 13 इंच, जांघ है 25 इंच और लटक है 24.5 इंच, घुटना है 18 इंच। तो यहाँ पर एक सीधी लाइन करेंगे कपड़े को सीधा करने के लिए। जहाँ पर हमने लाइन किया है, ये देखिए सीधी लाइन, तो वहाँ से 1 इंच ऊपर की तरफ निकालेंगे और यहाँ पर लंबाई का निशान रखेंगे 35.5 इंच। उसके बाद 2.5 इंच फोल्डिंग के लिए। इसके बाद घुटने का निशान लगाएंगे तो लंबाई का हाफ करेंगे, उसमें हाफ इंच प्लस कर देंगे और निशान लगाएंगे। इसके बाद इंची टेप को इस तरह से नीचे रखेंगे और यहाँ पर हम लटक का निशान लगाएंगे। तो लटक है 24.5, उसका हाफ करेंगे तो 12.25 इंच होगा। 24.5 का हाफ 12.25 इंच और उसमें 3 इंच माइनस करेंगे बेल्ट के लिए। तो यहाँ पर हम 9.25 इंच पे लटक का निशान रखेंगे। सेम निशान यहाँ पर लगाएंगे 9.25 इंच और इस तरह से यहाँ पर हम घुटने का निशान लगाएंगे। उसके बाद हम लंबाई का निशान रखेंगे और यहाँ पर फोल्डिंग के लिए जो 2.5 इंच लिए हैं उसका निशान रखेंगे। यहाँ से कोर से हम हाफ इंच पे एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे। उसके बाद जांघ का निशान रखेंगे तो जांघ का हाफ होगा 12.5 इंच। तो यहाँ से हम ये देखिए यहाँ से 12.5 इंच पे निशान रखेंगे। उसके बाद फ्लाई के लिए 1.5 इंच रखेंगे। इसके बाद जहाँ पर हम फ्लाई का निशान रखे हैं, देखिए यहाँ से हम इंची टेप को देखेंगे तो 11.5 इंच। तो कमर के पास भी हम इंची टेप को 11.5 इंच पर रखेंगे और यहाँ पर हमने 1.5 इंच लिया है तो यहाँ पर हाफ इंच माइनस करके लेंगे, ये देखिए इस तरह से। इसके बाद फ्लाई को हाफ इंच डाउन करेंगे और जांघ वाली लाइन से हम ये देखिए 1.75 इंच पे एक निशान रखेंगे इस तरह से और यहाँ पर फ्लाई को राउंड करेंगे। इसके बाद कमर का निशान रखेंगे तो यहाँ पर हमारा जो कमर है 38 इंच है तो 38 का चौथा हिस्सा करेंगे तो 9.5 इंच और 1 इंच दबाव के लिए लेंगे तो 10.5 इंच। तो यहाँ से देखिए हम 10.5 इंच पे निशान रखेंगे। उसके बाद पॉकेट का निशान रखेंगे 2.5 इंच पे। उसके बाद ऊपर से नीचे पॉकेट के लिए लेंगे 6.75 इंच। उसके बाद राउंड फंटी लेंगे और कमर से जांघ तक इस तरह से शेप देंगे, ये देखिए इस तरह से राउंड करते हुए। यहाँ पर पॉकेट को भी शेप दे देंगे इस तरह से लाइन करते हुए। और जहाँ पर हमने हाफ इंच फ्लाई को डाउन किया है तो हम इसको इस तरह से शेप देंगे।
ये देखिए इस तरह से शेप देंगे जिससे हमारा जो कमर साइड है देखिए लगभग 2 सूत ऊपर की तरफ चला जाए। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद जितना हम जांघ पे निशान रखे हैं ये देखिए 13 इंच, तो यहाँ पर भी हम इंची टेप को 13 इंच पे रखेंगे और इस तरह से डबल कर लेंगे इंची टेप को और यहाँ पर सेंटर का निशान रखेंगे। इसके बाद इस सेंटर वाले लाइन को ये देखिए निशान को यहाँ पर भी लगाएंगे बॉटम के पास। इसके बाद यहाँ पर घुटने का निशान रखेंगे 18 इंच, तो 18 का हाफ करेंगे तो 9 इंच और 9 का हाफ करेंगे तो 4.5 इंच। तो सेंटर से 4.5 इंच इधर लेंगे और 4.5 इंच इधर लेंगे तो 9 इंच। इसके बाद हम बॉटम का निशान रखेंगे तो यहाँ पर 13 इंच, तो 13 का हाफ करेंगे तो 6.5 इंच और 6.5 का हाफ करेंगे तो 3.25 इंच। तो यहाँ से सेंटर से 3.25 इंच इधर लेंगे और 3.25 इंच इधर लेंगे। इसके बाद राउंड फंटी लेंगे और तीनों निशानों को मिलाते हुए इस तरह से हम शेप देंगे। ये देखिए बॉटम से जांघ तक हम इस तरह से शेप दे देंगे। इसके बाद राउंड फंटी पलटी करेंगे और इस साइड भी हम शेप देंगे। तो यहाँ पर हमारा फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं या फिर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी आल पे रख ले ताकि आने वाले हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। यहाँ पर कट लगाएंगे पॉकेट के पास और कट लगाना बहुत ज़रूरी है ताकि जब हम स्टिचिंग करते हैं तो हमें आसानी होती है स्टिचिंग करने में। इसके बाद हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। इसके ऊपर फ्रंट पार्ट को इस तरह से रखेंगे। देखिए अच्छे से सेट कर लेंगे। यहाँ पर जांघ वाली लाइन को इस तरह से आगे बढ़ाएंगे बैक में। उसके बाद हाफ इंच नीचे एक लाइन और करेंगे। घुटने वाली लाइन को भी आगे बढ़ाएंगे और यहाँ पर बॉटम वाले लाइन को भी आगे बढ़ा लेंगे। जांघ के पास बैक में लेंगे 3 इंच, क्योंकि साइज बहुत बड़ा है तो यहाँ पर हम 3 इंच रखेंगे और घुटने के पास रखेंगे 2.25 इंच, बॉटम के पास रखेंगे बैक में 1.5 इंच।
इसके बाद राउंड फंटी लेंगे और तीनों निशानों को मिलाते हुए इस तरह से शेप देंगे। सबसे पहले घुटने और जांघ को देंगे, उसके बाद बॉटम और घुटने को देंगे। जहां पर हमने फ्लाई को हाफ इंच डाउन किया था तो बैक में हम 1.5 इंच पे निशान लगाएंगे ऊपर की तरफ। इसके बाद बैक में कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर है 38 इंच, उसका चौथा हिस्सा होगा 9.5 इंच। तो यहाँ पर हम पीछे की तरफ ये देखिए हाफ इंच पे एक निशान लगाएंगे। उसके बाद राउंड फंटी लेंगे और इस तरह से शेप दे देंगे। तो यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले हाफ इंच दबाव का निशान रखेंगे, उसके बाद कमर का चौथा हिस्सा 9.5 इंच, उसके बाद 1 इंच डॉट के लिए और 2 इंच एक्स्ट्रा निशान रखेंगे। इसके बाद हिप का निशान किस तरह से लगाएंगे देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए ऊपर वाले लाइन से हम जहाँ पर फ्लाई जुड़ा हुआ है इस तरह से निशान रखेंगे। उसके बाद इस निशान से हम हाफ इंच अंदर की तरफ एक निशान लगाएंगे और कमर वाले निशान और इस निशान को लाइन कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद जो 2 इंच एक्स्ट्रा लिए हैं उसको भी इस तरह से लाइन करेंगे। अब यहाँ पर ऊपर वाले लाइन को इस लाइन से राउंड करेंगे और नीचे वाले लाइन को हिप वाले लाइन से। तो इस तरह से दोस्तों बिना नाप लगाए हिप का निशान बैक में आसानी से लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसकी कटिंग कर लेते हैं। इसके बाद दोस्तों हम लास्ट में बताएंगे जहां पर हम सीट ज्वाइन करते हैं वहां पर सल क्यों पड़ता, फ्रेश क्यों नहीं आता है, उसको कटिंग से हम किस तरह से ठीक कर सकते हैं। और यहां पर पॉकेट के पास भी फुलाव क्यों पड़ता है उसको भी हम कटिंग से किस तरह से ठीक करेंगे उसको देखेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहें। यहाँ पर कमर के पास इस तरह से कट लगा लेंगे और जहाँ पर हमने 3 इंच लिया है देखिए यहाँ पर भी कट लगाएंगे, हमारे पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा है। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ पर हमारा जब सीट ज्वाइन करते हैं तो सल पड़ता है तो उसको हम कटिंग के माध्यम से किस तरह से उसको ठीक कर सकते हैं और पॉकेट के पास फुलाव पड़ता है तो यहाँ पर किस तरह से ठीक करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर हम राउंड फंटी रखेंगे इस तरह से और इसको लाइन कर लेंगे और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट करके निकाल लेंगे। तो ऐसा करेंगे दोस्तों तो हमारा पॉकेट के पास फुलाव नहीं आएगा, प्लस सीट के पास सल नहीं पड़ेगा, फ्रेश आएगा।